हेलो, आवाज आ रही है एकदम? हेलो, अगर आवाज आ रही है तो यस लिखो भाई। Good afternoon, good afternoon everyone. अगर आवाज आ रही है तो वाई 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 लिख करके भेजो भाई। हेलो हेलो, हाँ आ रही है। Okay, good afternoon everyone, good afternoon सभी लोगों को। मुझे लगता है सबको आवाज आ रही है। चलो भाई, मेरा नाम हिमांशु गुप्ता है और physics wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। पहला lecture ray optics term two. मुझे लगता है सभी लोग प्रिपेयर्ड हैं। हम्म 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 पढ़ाई तो चल रही है। टर्म वन के एग्जाम बहुत अच्छे गए, आप लोगों के मैसेज वगैरह में लोग हम लोग सभी कंटिन्यूअसली पढ़ते रहते हैं। मुझे लगता है सबके एग्जाम्स बहुत अच्छे गए होंगे और टर्म टू के एग्जाम और अच्छे जाएं इसके लिए अब हमको बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से और बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। ठीक है, चलो ओके, ठीक। क्लास की शुरुआत करने से पहले आ, कुछ बातें आज हम करते हैं। पहले भाई पहला लेक्चर है तो मैं सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूं। आ, मेरा नाम हिमांशु गुप्ता है, मैं आईआईटी धनबाद से ग्रेजुएट हूं। लगभग लगभग छः से सात साल से मैं फिजिक्स पढ़ा रहा हूं, ठीक है। और काफ़ी मैंने इंस्टीट्यूट में, बड़े इंस्टीट्यूट्स में फिजिक्स पढ़ाया हुआ है। मेरे बच्चों ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है both in twelfth JEE as well as NEET, ठीक है। काफ़ी अंडर हंड्रेड रैंक्स आई हैं, अंडर थाउजेंड रैंक्स आई हैं, बहुत सारी बच्चों ने अच्छा परफॉर्म किया है। ट्वेल्थ के पर्सपेक्टिव से 95%, 97%, काफ़ी बच्चे हम 90% से तो प्लस में बहुत बच्चे लेकर के आए हैं, तो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रख चुके हैं मेरे बच्चे। ज़रूरी ये है कि मैं जो जो चीज़ें आपको बता रहा हूं, जैसे जैसे पढ़ा रहा हूं, उस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। कई सारे क्वेश्चंस यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, साथ में एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं, और सिंस इस बार सब्जेक्टिव पेपर होगा भाई, अब ऑब्जेक्टिव पेपर नहीं रहा, ठीक है, तो उसको कैसे अप्रोच करना है, लिख करके कैसे आना है, वो भी चीजों की हम बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। ठीक, चलो भाई, तो शुरुआत करते हैं। पहले एक कहानी से शुरुआत करते हैं, कुछ कहानी हो जाती है, ठीक है। ये कहानी एक जापान में रहने वाले 16 साल के लड़के की है, जिसका किसी एक्सीडेंट में बचपन में उसका दायां हाथ जो है वो कट गया था। तो अब वो बच्चा जूडो सीखना चाहता है, तो वो बच्चा अपने वहाँ पर जो जूडो के इंस्टीट्यूट्स होते हैं तो वहाँ पर एक इंस्टीट्यूट्स पर जाता है और उस इंस्टीट्यूट के जो मास्टर हैं, मास्टर जो जूडो सिखाते हैं उनको सेंसे बोला जाता है जापानीज में, तो उनके पास जाता है और वो बोलता है कि मुझे जूडो सीखना है, तो आप मुझे जूडो सिखाएं। तो मास्टर वो बोलते हैं कि पहले तो उसको देखते हैं और देखते हैं कि मतलब यार इसका हाथ कटा हुआ है, तो बोलते हैं कि मतलब तुम जूडो क्यों सीखना चाहते हो? तो वो बोलता है कि मैं बाकी बच्चों से अलग फील करता हूं, मुझे लगता है कि मैं बाकी बच्चों जितना बराबर नहीं हूं, तो मैं चाहता हूं कि इसी वजह से मैं इस अंतर को खत्म करना चाहता हूं और बाकी नॉर्मल बच्चों की तरह मैं भी जूडो सीखना चाहता हूं, क्योंकि वहां पर जूडो इतना पॉपुलर कल्चर है, तो मैं भी जूडो सीखना चाहता हूं। आ, मास्टर सोचते हैं कुछ, फिर बोलते हैं कि ठीक है मैं तुम्हें जूडो सिखा दूंगा, लेकिन मेरी सिर्फ और सिर्फ दो शर्तें हैं। पहली शर्त, मैं जैसा जैसा बोलूंगा तुमको वही करना है और सिर्फ उतना ही करना है। दूसरी शर्त, तुम कोई मुझसे वापस सवाल नहीं करोगे कि इस तरीके से ही क्यों। तो बच्चा सोचता है कि ठीक है भाई, बाकी टीचर्स तो मुझे सिखा ही नहीं रहे थे, कम से कम ये तैयार हो गए हैं, तो वो उसको हाँ कर देता है कि ठीक है सर, आप बस मुझे जूडो अच्छे से खेलना सिखा दीजिए, जूडो सिखा दीजिए और मैं आप दोनों आपकी दोनों शर्तें मानने को तैयार हूं। बच्चा ट्रेनिंग करना शुरू करता है और जितना सर बताते हैं एग्जैक्टली वही वही चीज सीखते हैं, ठीक है, वही वही चीजें फॉलो करता जाता है। आ, उसका जो जूडो मास्टर है उसने उसको एक ट्रिक सिखाई कि जूडो की एक दाव सिखाया और उस बोला कि ये दाव को अब तुम हर रोज प्रैक्टिस करो। बच्चा बिल्कुल रिगरसली शिद्दत के साथ वही दाव हर रोज आकर के प्रैक्टिस करता और ऐसे करते करते बच्चे को अब दो महीने हो चुके हैं। अब बच्चा अच्छे से वो उस दाव को चला लगाना सीख चुका है और बच्चा अब अपने मास्टर के पास जाता है और बोलता है, सर लेक्चर रुक रहा है, ओके। तो बच्चा बोलता है कि आ, सर मैं पूरा वो दाव सीख लिया है, बहुत अच्छे से सीख लिया है, तो अब मुझे अगला कौन सा स्टेप सीखना है, अगला मैं कौन सा दाव सीखूं? तो मास्टर बोलते हैं कि इसको तुमको बस यही दाव दोबारा प्रैक्टिस करना है, this is the only thing you will ever need, ठीक है। तो बच्चा पहले उसको समझ में नहीं आया, तो बोलता है कि ठीक है, और बच्चा उस दाव की और प्रैक्टिस करता है। तो भाई ऐसे करते करते उसको अब चार महीने हो जाते हैं और अब बच्चे को लगने लगता है कि चार महीने हो गए हैं, मुझे मास्टर ने सिर्फ और सिर्फ एक ही दाव सिखाया है, आखिर ऐसा क्यों? तो वो बुझाता है कि सर अब मेरे को चार महीने हो गए, मैं मास्टर वो दाव बहुत अच्छे से जानता हूं, ठीक है, आप मुझे बताएं अब मुझे अगला कौन सा दाव सीखना है। तो मास्टर बोलते हैं नहीं यही दाव सीखो, इसको और अच्छे से प्रैक्टिस करो।
सवाल शर्त थी कि सवाल नहीं पूछ सकते, भाई अब कुछ कर भी नहीं सकते। करते करते ऐसा पूरे छह महीने हो गए और अब कंपटीशन का टाइम आ चुका है जहां पर सभी जो बच्चे हैं वो उस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वो साल का सबसे बड़ा इवेंट होने वाला है, बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं भाई। तो अब बच्चा बड़ा हिचकिचाते हुए उसका मास्टर बोलता है उससे कि तुम्हें भी पार्टिसिपेट करना है, जब तुम सारे बच्चों जैसे बराबर बनना चाहते हो तो तुम भी पार्टिसिपेट करो। आ, मास्टर बच्चा बोलता है मास्टर से, सर कि आपने तो सिर्फ एक ही दाव सिखाया है, मैं इसको इससे पार्टिसिपेट कैसे करूं? मास्टर मास्टर बोलते हैं भाई भरोसा रखो, पार्टिसिपेट करो, जैसा मैं बोलता हूं वैसा ही करो। तो बच्चा भाई जाता है, पार्टिसिपेट करता है। पहला राउंड होता है और बच्चे को सिर्फ एक दाव आता है। अमेजिंगली बच्चा पहला राउंड वो सिर्फ दो ही मिनट में जीत जाता है। दो मिनट में बच्चा वो राउंड जीत जाता है और भाई बाहर आ जाता है। तो बड़ा सरप्राइज कि मैंने तो सिर्फ एक ही दाव सीखा है, तो इस तरीके से मैं कैसे जीत गया? मास्टर से बोलता है तो मास्टर कुछ नहीं बोलते, ठीक है। और उसने सोचा शायद हो सकता है सामने वाला अपोनेंट कमजोर हो। सेकंड राउंड होता है और सेकंड राउंड में इस बार और भी आसानी से बच्चा जीत जाता है। फिर से बड़ा ही सरप्राइज्ड। अब आया सेमीफाइनल। सेमीफाइनल का ओपोनेंट थोड़ा सा स्ट्रांग था। मास्टर के पास जाता है बच्चा, बोलता है सर अब लास्ट मोमेंट है, आप मुझे कुछ और दाव सिखाना चाहेंगे, कुछ और बातें बताना चाहेंगे। मास्टर बोलते हैं जैसा मैंने बताया है बिल्कुल वैसा ही करो, बस जो दाव तुमने प्रैक्टिस किया है उसको वहां पर करो, ठीक है। इस बार बच्चे को थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन इस बार भी बच्चा आसानी से जीत जाता है। अब आता है फाइनल। बच्चा बड़ा ही असमंजस में घबराया हुआ कि तो पहले से ही सरप्राइज कि मैं जीत कैसे रहा हूं। मास्टर के पास जाता है, मास्टर से फिर वही जवाब आता है कि वही दाव दोबारा प्रैक्टिस करो। और इस बार उसका जो सामना था वो उस टूर्नामेंट के ही क्या बल्कि उस पूरे रीजन के सबसे बड़े जूडो रेसलर से था। काफी एज में भी बड़ा और हाइट और पावर में भी काफी ताकतवर। फाइनल राउंड काफी देर तक ये बाउट चली। इवेंचुअली सामने वाला जो पर्सन है, जो कि भाई काफी फेमस पर्सन था, उसने एक गलती करी और ये बच्चे को वही दाव उसने भाई इसने इतनी ट्रेनिंग कर रखी थी, इसने क्या कर रखा, तुरंत वो दाव जैसे ही उसने गलती करी और तुरंत ये बच्चा वो राउंड जीत गया। टूर्नामेंट जीतने के बाद बच्चा भाई बड़ा सरप्राइज कि मैं आखिर टूर्नामेंट जीत कैसे गया, और ट्रॉफी लेकर के मास्टर के पास आता है कि मास्टर मैंने ये आप, आपने मुझे जितना भी सिखाया ये ट्रॉफी इसका नतीजा है, और अब मैं आप अगर बुरा ना माने तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगा। मास्टर खुश थे, मास्टर बोलते हैं ठीक है पूछो भाई। तो मुझे ये समझ में नहीं आया कि सर मैं जीत कैसे गया। मास्टर बोलते हैं कि आपने जो दाव सीखा है वो जूडो की दुनिया का सबसे कठिन दाव है, तो इतनी प्रैक्टिस के बाद एक तो पहली चीज तुम ऑलमोस्ट परफेक्ट हो गए हो, और दूसरी चीज इस दाव का जो ट्रिक है, इससे जो निकलने की कला है, उसके लिए सामने वाले पर्सन को आपका दायां हाथ दबाना होता है, और तुम्हारा तो दायां हाथ है ही नहीं।
कहानी का सार यह है कि ट्रस्ट रखें, आपके टीचर्स, हर जो आपके पेरेंट्स हैं, अगर आपको कुछ बता रहे हैं तो उस बात पर भरोसा रखें। उनका काफी सालों का एक्सपीरियंस है, वो चीजों को देख चुके हैं। हो सकता है कि आप जिस चीज को कमजोरी समझ रहे हैं वो आपके लिए एक्चुअली में ताकत बनकर के निकले। ठीक है, तो इसी पॉजिटिव के मैसेज के साथ आज के लेक्चर की हम शुरुआत करेंगे। चलिए भाई, आज के लेक्चर में हम्म, आवाज आ रही है, ओके भाई ठीक है। सबसे पहले क्या क्या आज हम पढ़ेंगे भाई, आज का लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और ray optics के लिए खास तौर से आज का लेक्चर आपके लिए फाउंडेशन की तरह काम करेगा। आप जो भी बातें कर रहे हैं, आप जो भी चीजें पढ़ रहे हैं, उसके लिए ये फाउंडेशन होने वाला है। ठीक है, तो क्या क्या आज हम पढ़ने वाले हैं, आज हम Nature of light के बारे में पढ़ेंगे, how do we see, laws of reflection के बारे में जानेंगे, and after that reflection from plane mirror हम समझेंगे कि plane mirror से रिफ्लेक्शन किस तरीके से होता है। ठीक, ओके, चलो भाई, तो सबसे पहले Nature of light. भाई लाइट क्या होती है? लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। Nature of light, light का नेचर समझना बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। Light is a form of electromagnetic wave. Electromagnetic wave भी क्या, हम सिर्फ और सिर्फ भाई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बहुत रीजन में है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ इतने से रीजन को हम क्या करते हैं, देख पाते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, लाइट। ये कौन से वेवलेंथ है? लगभग लगभग साढ़े चार सौ या फोर हंड्रेड नैनोमीटर से लेकर के सेवन फिफ्टी नैनोमीटर तक की जो रेंज है, इस वेवलेंथ की रेंज को हम क्या बोलते हैं, लाइट बोलते हैं। तो लाइट सिर्फ और सिर्फ इतने रीजन की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। चलो, अब Nature of light सबसे मोस्ट डिबेटेबल चीज, ठीक है। लाइट का नेचर क्या होता है? लाइट का नेचर बड़ा ही असमंजस सा, बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड सा। न्यूटन ने जब लाइट की स्टडी करी थी तो न्यूटन ने रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन की स्टडी करी, तो उन्होंने ये माना कि लाइट जो है वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर के बनी हुई है, जिनको क्या बोलते हैं, कॉर्पस्क्यूल्स बोलते हैं। तो Newton was a big supporter of corpuscular theory या पार्टिकल थ्योरी, ठीक है, कॉर्पस्कुलर थ्योरी। तो न्यूटन ने बोला कि लाइट जो है वो छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर के बनी है, और जब ये पार्टिकल किसी सरफेस या किसी भी मीडियम से टकराते हैं, इंटरफेस से टकराते हैं, तो या तो ये पार्टिकल क्या करते हैं, ये पार्टिकल या तो रिफ्लेक्शन करते हैं, मतलब इससे टकरा करके वापस निकल जाते हैं। तो this is completely elastic collision, जैसा कि इलास्टिक कॉलिजन न्यूटन काफी टाइम से पहले इसके, अ, मैकेनिक्स में उन्होंने बताया हुआ था। या ये पार्टिकल इस मीडियम के अंदर चले जाते हैं। अब अंदर क्यों चले जाते हैं भाई? तो न्यूटन ने कहा कि इस मीडियम के जो एटम्स हैं वो इस पार्टिकल्स को क्या कर रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो अट्रैक्शन की वजह से ये क्या करते हैं, पार्टिकल्स इस मीडियम के अंदर चले जाते हैं।
न्यूटन के कंटेम्प्रेरी ही एक बहुत बड़े साइंटिस्ट और थे, क्रिश्चियन हेगन्स, ठीक है। लेकिन न्यूटन का ऑरा इतना बड़ा था कि किसी ने उनके टाइम पर क्रिश्चियन हेगन्स की बात सुनी ही नहीं। क्रिश्चियन हेगन बोलते थे कि लाइट पार्टिकल से नहीं बल्कि वेव से मिलकर के बनी है, वेव थ्योरी। तो इसके बारे में हम लोग अगले चैप्टर में बात करेंगे बहुत डिटेल में कि लाइट वेव थ्योरी के बारे में, ठीक है। तो उन्होंने ये बोला कि लाइट वेव से बनी है, बोलते रह गए बोलते रह गए, किसी ने उनकी बात नहीं सुनी, ठीक है। उसके रीजन, पहली चीज न्यूटन का ऑरा इतना बड़ा था, भाई इतने बड़े साइंटिस्ट अगर बोल रहे हैं कि लाइट पार्टिकल है तो लाइट पार्टिकल है। दूसरी रीजन कि अगर वेव है तो भाई वेव में कोई चीज तो मूव कर रही होगी, और उस टाइम तक यह माना जाता था कि भाई वेव जो है किसी ना किसी मटेरियल से बनी होती है, और लाइट में क्या मटेरियल है, सन से अगर अर्थ तक लाइट आ रही है तो बीच में कुछ मीडियम चाहिए, ठीक है। बिना मीडियम के कोई भी वेव प्रोपेगेट नहीं कर सकती है, ये उस टाइम का पॉपुलर बिलीफ था, ठीक है। तो ये दोनों रीजन क्या थे, क्रिश्चियन हेगन इसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे, इस वजह से इनकी थ्योरी कोई इसने, कोई इसकी ने एक्सेप्ट नहीं करी। 200 साल बीत गए, 1800 के अराउंड एक साइंटिस्ट थे थॉमस यंग, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। वो एक्सपेरिमेंट किसी भी रिगार्ड से पार्टिकल थ्योरी को बात नहीं मान रहा था। एक्सपेरिमेंट कैसा था? एक्सपेरिमेंट बड़ा सिंपल सा था। अगर एक स्लिट से एक लाइट रे को, मतलब दो स्लिट से पास किया, तो भाई आइडियली क्या होता है, अगर मैंने यहां से लाइट रे पास करी, अगर लाइट रे पार्टिकल थ्योरी को ओबे करती तो लाइट रे कहां मिलनी चाहिए थी? भाई आपको जो ब्राइटनेस मिलनी चाहिए थी वो सिर्फ यहां मिलनी चाहिए थी, इन दो पॉइंट्स पर, इसके अपोजिट, ठीक है। लेकिन हुआ ये कि एक्चुअली में जो ब्राइटनेस मिली वो कुछ यहां मिली सेंटर पर, और कुछ पैटर्न रिपीट होते हुए दिखाई दिए। ये इस तरीके का पैटर्न क्यों जनरेट हुआ, ये पार्टिकल थ्योरी किसी भी तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी। थॉमस यंग ने 200 साल पहले प्रपोज की गई वेव थ्योरी को दोबारा रिवाइव किया और उन्होंने यह एक्सप्लेन किया कि वेव्स किस तरीके से अगर आपस में इंटरफेयर करती हैं तो इस तरीके का पैटर्न जनरेट हो सकता है। अब वेव थ्योरी एक्सेप्ट करने के अलावा और कोई रीजन नहीं बचा था। प्लस न्यूटन की बोली गई एक और बात जो थी वो गलत हो गई, ठीक है। वो क्या थी? न्यूटन के अकॉर्डिंग इस मीडियम में भाई लाइट रे अगर किसी दूसरे मीडियम में जाती है तो न्यूटन के अकॉर्डिंग, न्यूटन ने जो चीज प्रपोज करी थी उसके अकॉर्डिंग मीडियम में स्पीड बढ़ जाती थी पार्टिकल थ्योरी के अकॉर्डिंग। लेकिन एक्चुअली जब एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व किया गया तो किसी मीडियम में यहां पर जो स्पीड आई थी वो पार्टिकल की स्पीड क्या थी, लाइट की स्पीड वैक्यूम से कुछ कम निकली, तो एक्सपेरिमेंटली कम निकली, न्यूटन ने ज्यादा बोली थी, तो एक और रीजन मिल गया कि पार्टिकल थ्योरी ना मानने के लिए। करीब करीब आ, काफी टाइम तक अब ये एस्टैब्लिश हो चुका था कि लाइट एक वेल एस्टैब्लिश वेव है। लाइट ने फिर से एक और टर्न अराउंड मारा।
अल्बर्ट आइंस्टाइन ने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट प्रूव किया कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट सिर्फ और सिर्फ पार्टिकल थ्योरी से ही एक्सप्लेन किया जा सकता है, photo electric effect wave theory से एक्सप्लेन ही नहीं हो रहा था, ठीक है। इसके बारे में भी हम बात करेंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है। तो कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो कि photo electric effect wave theory explain नहीं कर पा रही थी। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने बोला कि लाइट फिर से पार्टिकल है, कॉर्पस्कुलर थ्योरी या फोटोन थ्योरी, ठीक है, फोटोन से मिलकर के बनी है। अब ये बड़ा ही असमंजस आ गया, ठीक है। एक और साइंटिस्ट थे, आ, उन्होंने ये बोला कि यार डी ब्रॉगली, उन्होंने ये बोला कि अगर लाइट का थ्योरी वेव और इसमें एस्टेब्लिश नहीं है, हम ऐसे पार्टिकल की बात करते हैं जो सबको पता है कि पार्टिकल है, ऐसी चीजों की बात करते हैं जैसे इलेक्ट्रॉन, जैसे प्रोटॉन। तो इन्होंने पार्टिकल के साथ ये एक्सपेरिमेंट किया थॉमस वाला, ठीक है। तो इन्होंने देखा कि जो पार्टिकल से वो भी वेव नेचर शो कर रहे हैं। अब लोगों को यह पता चल गया कि पार्टिकल भी, मतलब जो हमें पता है कि पार्टिकल है वो वेव नेचर शो कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, जो वेव है वो भी पार्टिकल नेचर शो कर सकती है या नहीं कर सकती है। तो अब हम ये नोन उसमें पहुंच चुके हैं भाई कि कोई भी मटेरियल क्या है, ये डुअल नेचर शो करता है, और लाइट भी क्या शो करती है, this shows dual nature, particle nature भी शो करती है और वेव नेचर भी शो करती है, ठीक है भाई। पार्टिकल नेचर भी और वेव नेचर भी, दोनों नेचर शो करती है। जब हमें जिस चीज की रिक्वायरमेंट पड़ती है, जिस चीज से हम उस चीज को एक्सप्लेन कर सकते हैं अच्छे से, हम वो नेचर को हम यूज करते हैं, ठीक है। जो कॉन्सेप्ट्स हम ray optics में आज पढ़ेंगे या जो कॉन्सेप्ट्स हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, सेम उन्हीं कॉन्सेप्ट्स को हम वेव थ्योरी से भी दोबारा एक्सप्लेन करेंगे, चाहे वो Reflection हो चाहे वो रिफ्रैक्शन हो, कोई भी कॉन्सेप्ट हम जो पढ़ रहे हैं उसको वेव ऑप्टिक्स में हम दोबारा पढ़ेंगे, उनको हम एक्सप्लेन करेंगे और उनके रीजन को भी वेव के तरीके से हम इमेजिन करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल इस चैप्टर में यानी कि ray optics में हम चीजों को बेसिकली समझेंगे कि चीजें किस तरीके से बिहेव करती हैं। मैक्रोस्कोपिक लेवल पर हम बात करेंगे, हम अभी लाइट को वेव कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है। सर लाइट हमें वेव जैसी फील क्यों नहीं होती है भाई? सर हमें अगर ये पता है कि लाइट वेव जैसी है, उसका रीजन ये है कि लाइट की जो वेवलेंथ है वो इतनी छोटी है। आप एक चीज सोचो, मैंने आपके सामने एक इस तरीके की वेव दिखाई, ठीक है, कोई पार्टिकल ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है, अगर मैं इसको कंप्रेस कर दूं, इसकी वेवलेंथ को मैं क्या करूं, मैं इसको कंप्रेस कर दूं, कितना कंप्रेस कर दूं, 10 की पावर माइनस टेन के ऑर्डर का कर दूं, ठीक है भाई, 400 से 750 नैनोमीटर, इतनी छोटी वेवलेंथ होती है लाइट की कि इसीलिए आपको ये पता ही नहीं चलता कि ये वेव है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा रीजन है। तो इसीलिए हमको क्या लगता है लाइट कैसी है, लाइट एक रे है जो कि सीधे डायरेक्शन में जाती है, ठीक है, लाइट रे नहीं है, लाइट डुअल नेचर शो करती है। चलिए भाई, अब बात आती है कि हम चीजों को देखते कैसे हैं, ठीक है। ये चीज समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि चीजों को देखने के लिए किस चीज की रिक्वायरमेंट है।
ठीक है, चलो भाई, तो सबसे पहले कोई भी ऑब्जेक्ट अगर आपने रखा हुआ है, लेट अस से मान के चलो मैंने फूल रख दिया, ठीक है, कोई भी ऑब्जेक्ट रखा है, वो क्या करता है, हर डायरेक्शन में चारों तरफ रेज एमिट करता है। या तो वो खुद की रेज एमिट कर रहा होगा या फिर वो किसी से रिफ्लेक्ट करके कर रहा होगा, ठीक है। अगर ये मान के चलो कोई सोर्स होता है या बल्ब होता, ठीक है, बल्ब होता तो खुद की रेज होती, तो यहां से चारों डायरेक्शन में क्या हो रही है, हर तरफ आपकी रेज जनरेट हो रही है। बेसिकली ये रेज क्या है? बेसिकली ये रेज एक तरीके का इंफॉर्मेशन है, ठीक है। अब एक बात बताना, यहां से किसकी इंफॉर्मेशन है? इस रे, इस ऑब्जेक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन है कि इस ऑब्जेक्ट का कलर कैसा है, इस ऑब्जेक्ट का ब्राइटनेस कैसी है, इस ऑब्जेक्ट के किस टाइप का शेप है। इस सारी इंफॉर्मेशन को इन ये रेज जो है वो लेकर के चारों तरफ निकल गई, ठीक है भाई, कहां से? इस ऑब्जेक्ट से। अब जरा देखिएगा, ये रेज ऐसी कितनी नंबर ऑफ रेज निकल रही हैं, ऐसी कितनी नंबर ऑफ रेज निकल रही है बताओ भाई, ठीक है, ऐसी इनफाइनाइट नंबर ऑफ रेज निकल रही हैं। तो बताना, अगर ऐसी इनफाइनाइट नंबर ऑफ रेज निकल रही हैं तो एक रे के पास कितनी इंफॉर्मेशन होगी? अगर इनफाइनाइट रेज के पास आई इंफॉर्मेशन है तो एक रे के पास कितनी इंफॉर्मेशन होगी? I upon infinite, this will be equal to zero. लगभग लगभग जीरो इंफॉर्मेशन है। तो बताना, अगर आप तक, आपकी आईज तक सिर्फ एक रे पहुंचती है, इसका मतलब क्या हो गया? अगर ये रे सिर्फ एक रे पहुंचती है, इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन नहीं पहुंची, ठीक है। एक रे में तो नहीं पहुंची, लेकिन अगर यहां से मान के चलो आप तक दो रेस पहुंची या कुछ इस तरीके से रेस पहुंची। अच्छा, जनरली हम फिजिक्स में सिर्फ दो रेस दिखाता हूं मैं, ठीक है, लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि सिर्फ ये दो रेज निकल रही हैं? नहीं, इसका मतलब यह है कि इसके बीच की सारी रेज जो यहां से निकली हैं वो अब रेज निकल रही हैं, ठीक है। अब बताओ, क्या यहां पे अब जीरो नंबर ऑफ रेज है? नहीं, अब यहां पर there are very large number of rays. Sir कितनी नंबर ऑफ रेज है? मैं डायरेक्टली नंबर ऑफ रेज तो नहीं बता सकता, लेकिन मैं इस तरीके से जरूर दिखा सकता हूं, जरा समझिएगा कि अगर एक ऑब्जेक्ट है, ये टोटल एंगल कितना होता है? सॉलिड एंगल फोर पाई। फोर पाई में अगर मान के चलो आई इंफॉर्मेशन जा रही है तो ये सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल आपने पढ़ा होगा क्लास इलेवेंथ में, कोई भी सॉलिड एंगल क्या होता है? एक कोन वाला जो एंगल होता है, इसको हम बोलते हैं सॉलिड एंगल, ये थ्री डी वाला, ठीक है। लेट अस से ये सॉलिड एंगल है ओमेगा, तो बताना अगर फोर पाई एंगल पर आई इंफॉर्मेशन जा रही है तो ओमेगा में कितनी जाएगी? I upon four pi into omega. और ये सफिशिएंट अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन है किसके लिए? इस सोर्स की इंफॉर्मेशन को आई तक पहुंचाने के लिए और इसको प्रोसेस करने के लिए। आई के अंदर लेंस होता है, आई लेंस, हम आई का स्ट्रक्चर डिटेल में पढ़ेंगे, बस अभी मैं फिलहाल आपको यह बता रहा हूं कि चीजों को हम देखते किस तरीके से हैं, हम सारी दुनिया को अपने चारों तरफ किस तरीके से परसीव करते हैं। बहुत जरूरी चीज यह है, हमें यह समझने आना चाहिए कि चीजें किस तरीके से बिहेव कर रही हैं, उनको हम किस तरीके से एनालाइज कर रहे हैं। तो भाई ये रेस पे टकराती है, ये रेज यहां से टकराई, और ये आई का लेंस क्या करता है? आई का लेंस इन रेस को रेटिना पर फोकस कर देता है, ठीक है। अब बताना ये जितनी इंफॉर्मेशन इस रीजन में आई थी ये सारी इंफॉर्मेशन कहां मिल गई? ये सारी इंफॉर्मेशन रेटिना पर मिली, और रेटिना के रॉड और कोन सेल्स इस इंफॉर्मेशन को परसीव करके एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं, जो कि कहां ट्रांसफर करते हैं? ब्रेन में। ब्रेन का, अब ब्रेन का काम बेसिकली यह है इस सिग्नल को इंटरप्रीट करना और दुनिया को आपके दिमाग तक पहुंचाना, आपके सामने लाना। Basically eyes are just merely receptors. Eyes का काम इमेज देखना नहीं होता है, इमेज देखने का काम आपके किसका है? ब्रेन का। सर में चोट लगने से कभी-कभी नजर जा सकती है, क्यों? अगर ब्रेन का विजन वाला पार्ट डैमेज होता है यू विल बी ब्लाइंड, ठीक है। उसका रीजन ये है, केवल आईज ही से आप नहीं देखते, आपका जो प्रोसेसिंग वाला काम है वो कौन करता है? ब्रेन करता है, ठीक है। चलो भाई, तो अब हमें ये तो चीज समझ में आ गई। अब बात करते हैं कि कोई भी जब लाइट रे किसी सरफेस से टकराती है तो किस तरीके का प्रोसेस हो सकती है। Reflection, reflection, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। अच्छा भाई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होगा लेकिन लास्ट में होगा, ठीक है, मतलब चैप्टर्स के बाद में। पहली चीज तो ये। दूसरी चीज, कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर ये चैप्टर, ये, ये पोर्शन रिमूव हो चुका है। एक चीज, हमें हर चीज आनी चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल। अगर नॉलेज नहीं है आपको किसी चीज की तो वो ज्यादा प्रॉब्लम चीज है, ठीक है, क्योंकि लाइफ में आपको सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ ही पास नहीं करनी है। There are very larger goals in life, ठीक है, जो कि आपके सामने होने चाहिए। अगर आप सिर्फ बोर्ड की तैयारी कर रहे हो और आप ये सोच रहे हो कि नहीं सर ये तो बोर्ड में हटा गया तो हम तो अब पढ़ेंगे ही नहीं, ठीक है, तो भाई ये अप्रोच सही नहीं है, पहली बात। दूसरी चीज, यहां पर काफी सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो कि NCERT या सीबीएसई बोर्ड के नहीं हैं, उनके सिलेबस में ये चीजें हैं तो वो भी हमको पढ़नी चाहिए और आनी तो यार सब चीजें चाहिए, ठीक है। मैं आपको लास्ट में ये भी बताऊंगा अभी आज लेक्चर के लास्ट में कि आपके वेटेज इस टॉपिक का क्या है और किन किन पोर्शन से आपके क्वेश्चंस आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होती है। हम धीमे धीमे जैसे जैसे हम चैप्टर्स आगे बढ़ते जाएंगे, आपके टॉपिक्स कवर करते जाएंगे, तो उनमें जो हाई प्रोबेबिलिटी वाले क्वेश्चंस है भाई, जिनका आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, हम सीबीएसई के पॉइंट ऑफ व्यू से वो भी देखेंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि नहीं देखेंगे। चलो भाई, आ, हम्म, ठीक है, why don't we see inverted? वो काम इन्वर्टेड इमेज क्यों नहीं देखते? वो काम ब्रेन का होता है। ब्रेन उल्टी इमेज को सीधा प्रोसेस करता है, ठीक है भाई। ब्रेन का काम वो चीज है, उसको पता है कि उल्टी इमेज आ रही है, अगर उल्टी है तो सीधा बनाएगा, ठीक है, वो चीज होती है। आ, चलो ठीक है, तो अब बात करते हैं भाई what happens when light strikes a surface, ठीक है। थोड़ा सा आप मेरे साथ पेशेंस से बेयर करें, एक एक चीज आपको समझ में आएगी, हर चीज की फील आएगी, इस चीज की गारंटी मैं ले सकता हूं, ठीक है। एक एक चीज समझ में आएगी, सबका लॉजिक समझ में आएगा, हम जो पढ़ रहे हैं वो क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है, साथ में किस तरीके से क्वेश्चंस आएंगे, उसको अप्रोच कैसे करें, हर चीज के बारे में हमें जानकारी मिलेगी, ठीक है। चलो भाई, सबसे पहला क्या है, लाइट यहां पर किसी सरफेस से टकराई, एंगल, अब जरा देखना, सरफेस से टकराने के बाद यहां पर तीन फिनोमिना हो सकते हैं, तीन प्रोसेस। किसी भी सरफेस से, दुनिया की किसी भी सरफेस से टकरा जाए, केवल और केवल तीन प्रोसेस होंगी। या तो लाइट रे क्या करेगी, यहां से रिफ्लेक्ट कर जाएगी, ठीक है। तो पहला प्रोसेस क्या होगा, रिफ्लेक्शन। सेकंड प्रोसेस, या लाइट रे इस मीडियम के अंदर चली जाएगी, दैट विल बी रिफ्रैक्शन। और तीसरा फिनोमिना बताओ भाई, तीसरा फिनोमिना क्या हो पाएगा? क्या कोई बता सकता है कि तीसरा फिनोमिना क्या होना चाहिए? बोलो भाई, बोलो बोलो, क्या होगा? रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, इंटरफेरेंस नहीं, इंटरफेरेंस तो नहीं होगा यार। और बोलो, हाँ कोमल बिल्कुल सही, एब्जॉर्प्शन। तीसरा फिनोमिना होगा एब्जॉर्प्शन, बिल्कुल सही बताया भाई, ठीक है। रिफ्लेक्शन होगा, रिफ्रैक्शन होगा और कुछ पोर्शन लाइट रे का एब्जॉर्प्शन भी कर सकता है। कितना परसेंट होगा ये मटेरियल टू मटेरियल वेरी करता है। ओपेक चीजें होंगी, ठीक है, वो क्या होंगी, उनमें एब्जॉर्प्शन ज्यादा होगा। रिफ्लेक्टिंग सरफेस होंगे उनमें रिफ्लेक्शन का परसेंटेज ज्यादा होगा, जैसे शीशा हो गया तो 99% तक ज्यादा हो सकता है, ठीक है। अगर ट्रांसपेरेंट चीजें हैं तो उनमें ये वाला रिफ्लेक्शन वाला पोर्शन ज्यादा होगा। तो वो डिपेंड करता है मटेरियल टू मटेरियल, लेकिन तीनों प्रोसेस होंगी ये तय है, ठीक है। आपने ये वाली प्रोसेस क्लास इलेवेंथ में पढ़ी हुई है, एब्जॉर्प्शन, ठीक है, जहां पर लाइट रे किसी पर एब्जॉर्ब हो रही थी, थर्मल प्रॉपर्टीज में आपने पढ़ी हुई है, ठीक है, रेडिएशन वगैरह में। हम सिर्फ और सिर्फ इस चैप्टर में जो चीजों को उठाएंगे वो है आपकी रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, ठीक है। सबसे पहले मैं रिफ्लेक्शन के बारे में बात करूंगा कि रिफ्लेक्शन क्या होता है, किस तरीके से हम पढ़ते हैं, किस तरीके से हम समझते हैं। जब मैं रिफ्लेक्शन के बारे में बात करूंगा मैं रिफ्रैक्शन को भूल जाऊंगा, ठीक है, भूल गया। फिर जब मैं रिफ्रैक्शन के बारे में बात करूंगा रिफ्लेक्शन को नहीं कंसीडर करूंगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये हो नहीं रहे हैं, इसका मतलब बिल्कुल है कि ये हो रहे हैं। मैं आपको क्लासरूम में एक्सपेरिमेंट करके भी दिखाऊंगा कि दोनों चीजें आपको एक साथ होती हुई दिखाई दे रही होंगी, ठीक है, लेकिन हो रहे हैं भाई, पहले एक एक चीज पढ़ लें फिर दोनों चीजें इकट्ठी भी समझ सकते हैं, ठीक है ना। चलो भाई, आ, सर स्कैटरिंग, स्कैटरिंग इन्हीं का पार्ट आ जाता है, ठीक है। चलो चलो चलो, ओके, ठीक है, बहुत अच्छी बात, ठीक है। अब पहली चीज लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, ये आपने पढ़ा हुआ है भाई, ठीक है। पहला लॉ क्या होता है? पहला लॉ, सबसे पहला लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है angle of incidence is equal to angle of reflection.
Angle of incidence I की वैल्यू किसके बराबर होती है? I is equals to R, ठीक है। कोई भी सरफेस हो, इट डज नॉट मैटर कैसा सरफेस है, ठीक है, angle of incidence is always equal to angle of reflection. अगर लाइट रे किसी भी सरफेस से टकरा रही है, अगर हमारी लाइट रे किसी भी सरफेस से टकरा रही है, तो इस केस में क्या होगा? एंगल ऑफ इंसिडेंस, जो लाइट रे आ रही है आई की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी? आर के बराबर होगी ही होगी, ठीक है, ये वाला। लेकिन अब इस वाले लॉ में एक प्रॉब्लम है, ये लॉ कंप्लीट नहीं है, ठीक है। पहला लॉ तो मुझे लगता है सबको समझ में आ गया है, ठीक है। ये लॉ कंप्लीट नहीं है। क्यों नहीं है complete? Angle of incidence angle of reflection के हमेशा बराबर है, ये बात मान करके भी कई बार आपके सामने मैं ये प्रूव कर सकता हूं कि ये लॉ पूरा कंप्लीट नहीं है। समझिएगा कैसे। ये मान के चलो आपका एक प्लेन सरफेस है, ठीक है, आपकी इधर से लाइट रे आ रही है, यहां से लाइट रे आ रही है, ये लाइट रे आकर के इस पर टकराई, ठीक है, नॉर्मल के साथ मान के चलो ये एंगल कितना है इसके साथ 30 डिग्री है, let us say angle of incidence is 30 degree, ठीक है। लाइट रे आई, मैंने अगर सिर्फ ये लॉ बोल रखा है कि angle I is equals to angle R, अगर मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ ये लॉ बोल रखा है तो अब जरा देखना, एंगल ऑफ इंसिडेंस 30 डिग्री, ठीक है, लेकिन लाइट रे मैंने कहा कि ये वाली लाइट रे निकल जाए, इस बार भी तो ये आर भी तो 30 डिग्री है, तुमको भी पता है, क्या ऐसा होना, होना चाहिए? क्या एंगल आई की वैल्यू are के बराबर इस तरीके से आनी चाहिए? ठीक है, सोचो, मैंने कहा कि अगर एक सरफेस पर लाइट रे टकरा रही है, अगर एक सरफेस पर हमारी, जैसे मान के चलो ये सरफेस है, इस सरफेस पर अगर लाइट रे मेरी टकराई, ठीक है, और मैंने कहा ये लाइट रे तो ऐसे इस टाइप का मैंने एक कोन बना दिया, ठीक है, या इस तरीके से समझिएगा, ठीक है, यहां से लाइट रे आई और मैंने कहा एक ऐसा कोन बना देता हूं मैं, ठीक है, लाइट रे यहां पर निकलने की बजाय क्या कर दूं, मैंने कहा ये आई है तो I R तो ऐसे भी तो बाहर से निकल सकता है। सोचो एक पूरे कोन में थ्री डी में हर जगह आई इक्वल्स टू आर होता है कि नहीं होता? यहां से लाइट रे अंदर आई, ऐसे अंदर आई, और लाइट रे इधर वाले से सरफेस से बाहर निकल जाती, ऐसे ऐसे बाहर निकल जाती, तो कौन रोक लेगा उसको? तो भी तो आई इक्वल्स टू आर है। तो इसका मतलब ये लॉ कंप्लीट है या इनकम्प्लीट है? ये लॉ इनकम्प्लीट है। इसको कंप्लीट किया दूसरे स्टेटमेंट ने, which was incident ray, incident ray, reflected ray and normal to surface at point of incidence, कहीं और नहीं, जहां पर ये लाइट रे टकरा रही है इस पर नॉर्मल जो है।
ठीक है, ये कैसे होते हैं? These are coplanar, एक ही प्लेन में लाई करते हैं। अब ये स्टेटमेंट दोनों मिलकर के लॉ ऑफ reflection को कंप्लीट करते हैं। पहला I is equals to R, ये बिल्कुल सही बात है। दूसरा, आपकी ये तीनों रेज कैसी हैं? These all three rays are coplanar, incident ray, normal और ये रिफ्लेक्टेड रे कोप्लेनर है। ये रे कोप्लेनर नहीं हो सकती, मतलब लाइट रे अगर आई है, नॉर्मल ये है, तो रिफ्लेक्टेड रे भी इसी के प्लेन में लाई करेगी, मतलब यही वाला एक ऑप्शन बचा, अब कोई ऑप्शन नहीं बचा है। ठीक है भाई, तो ये आपके दोनों रेज या दोनों लॉज मिलकर के कंप्लीट होकर के आपको क्या बनाते हैं? लॉज ऑफ reflection को पूरा करते हैं। ठीक है भाई, आ रहा है समझ में या नहीं आ रहा है? यस और नो में लिखो भाई, यस और नो में लिखो। आया समझ में? बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गुड गुड, वेरी गुड। ठीक है भाई, चलो सबको समझ में आ रहा है। ठीक है, तो लॉज ऑफ reflection, ओके, ये दोनों ही लॉज ऑफ reflection सेम मैंने उस पर लिख दिए हैं। ठीक है, टाइप्स ऑफ reflection. ठीक है, अब reflection के टाइप्स क्या हैं? तो भाई reflection के दो टाइप हम पढ़ने वाले हैं। पहला होता है रेगुलर reflection. रेगुलर reflection मतलब क्या? पैरेलल रेज अगर आ रही हैं तो रेज टकराने के बाद भी कैसी हैं? पैरेलल ही हैं। किसी इवन सरफेस पे, प्लेन सरफेस पर जो reflection होता है दैट इज रेगुलर reflection. दूसरा है इर्रेगुलर reflection. आपकी जो दीवारें हो गई हैं, आपकी जो नॉर्मल सरफेस हो गए, फ्लोर हो गया, ये all of these constitute to irregular reflection. ठीक है, ये क्या है? ये सरफेस आपको देखने में स्मूथ जरूर लग रहे हैं, लेकिन माइक्रोस्कोपिक लेवल पर all of these surfaces are very rough. ठीक है, तो क्या इसका मतलब यह है कि I is equals to R नहीं होगा? I is equals to R अभी भी होल्ड होता है। Law of reflection are never disobeyed, इसीलिए इसका नाम लॉ है, कानून है भैया, कोई थ्योरी व्योरी नहीं है। ठीक है, लॉ है, हम इसका प्रूव नहीं करते, लॉज का प्रूव नहीं होता है। बेसिकली हम ये सब मान रहे हैं क्योंकि हम नेचर में चीजें ऑब्जर्व करते हैं। I is equals to R, angle of incidence is always equal to angle of reflection, her case में, चाहे कोई भी केस देख लेना भाई। ठीक है, तो यहां पर भी आई और आर बराबर है और यहां पर भी एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ reflection आई और आर बराबर है, मतलब laws of reflection are always obeyed. बस अंतर क्या है, यहां जो रेज पैरेलल आ रही थी टकराने के बाद भी कैसी हैं, पैरेलल हैं, आप चीजों को प्रिडिक्ट कर पाओगे। यहां एक रे टकराने के बाद इधर गई, जबकि अगर दूसरी रे अगर आती तो भाई सरफेस का नॉर्मल ही बदल गया, अगर नॉर्मल बदल गया तो ये कहां जाएगी, ये कहीं और गई। ठीक है, तो इसीलिए इरेगुलर reflection में इमेज नहीं बनती है। ठीक है, अभी मैं इमेज पर आता हूं कि इमेज बनाने का फॉर्मेशन क्या है। चलो भाई, यहां तक सबका सब, सबको समझ में आया या नहीं आया? बोलो, आया कि नहीं आया?
हम्म, आ गया, आ गया, आ गया, गुड गुड गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। ठीक है भाई, चलो अब उन्हीं टाइप्स में हमें ऐसा क्यों होता है कि रेगुलर रिफ्लेक्शन मिरर से हमें फोटो इमेज अपनी क्यों दिखती है मिरर के सामने, और दीवार के सामने हम अपनी इमेज क्यों नहीं देख पाते? इसका जवाब, ठीक है, कई लोगों के सवाल में ये दिमाग में जवाब सवाल आता है कि ऐसा क्यों होता है sir, regular reflection, regular reflection ठीक है, Laws of reflection हर जगह वैलिड है, दीवार भी तो मिरर जैसी दिखती है, दीवार में हमें अपनी फोटो क्यों नहीं दिखती, हमें अपनी इमेज क्यों नहीं दिखती है? सिंपल सी लॉजिक, इमेज देखने के लिए जरूरत क्या थी? इमेज देखने के लिए जरूरत यह थी कि जो भी आपकी लाइट की, यहां से सोर्स है कोई, ये सोर्स क्या कर रहा है, हर डायरेक्शन में लाइट रेस को एमिट कर रहा है, हर डायरेक्शन में लाइट रेस को एमिट कर रहा है। इमेज दिखने के लिए अगर नजर को इमेज देखनी है तो जरूरत यह है कि एक स्पेसिफाइड अमाउंट आपका एनर्जी का ये यहां तक आप तक पहुंचे। अगर आपने ये पहुंच पाया तो आप इमेज देख पाओगे, ठीक है। ह्यूमन ब्रेन, पहली चीज, पहली बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, आपके सामने अगर मैं खुद खड़ा हो जाऊं और मान के चलो अपने साथ में चार ऐसे मान के चलो मैंने फोटो लगा रखी है, मतलब इस तरीके से, ठीक है, और जैसा मैं मोशन कर रहा हूं, अगर आप कभी मिरर हाउस में गए हो तो आपको पता होगा, आपको यह नहीं पता चलता कि असली ऑब्जेक्ट कहां है। अरे हेरा फेरी देखिए यार, फिर हेरा फेरी, फिर हेरा फेरी में क्या है, परेश रावल गोलमाल में उसमें अंदर चला जाता है मिरर हाउस में, ठीक है। क्या पता चलता है कि भाई परेश रावल असली कहां खड़ा है और परेश रावल की इमेज कहां खड़ी हुई है? आपको पता नहीं चलता है, ठीक है। आ, चलता है कि नहीं चलता? नहीं चलता ना। Human brain can not differentiate between a object and its image. अगर हमें मान के चलो एक कोई आप, आप शीशे में अपनी इमेज देखते हो, ठीक है, आपको अगर सामने वाले पर्सन को कैसे पता चलता है कि ये ऑब्जेक्ट है, ये इमेज है? बाउंड्री से। अगर एक ऐसा शीशा हो जिसकी कोई बाउंड्री नहीं है, plane mirror, ठीक है, तो अगर आपको, आप देखोगे कोई एक ऑब्जेक्ट है और उसकी इमेज है, आप समझ में, आप इसमें अंतर ही नहीं बता पाओगे कि कौन सा ऑब्जेक्ट है और कौन सा उसकी इमेज है, ठीक है। Human brain can not differentiate between an object and its image. हमें बिना ऑब्जेक्ट और उसके इमेज देखे, बिना बाउंड्री देख करके हमें समझ में ही नहीं आता, ठीक है। अरे सोचो यार, तुम मेरी इमेज ही तो देख रहे हो, बेसिकली क्या है, यहां से मैं ऑब्जेक्ट में खड़ा हूं, मैं कैमरे के सामने, कैमरे पे इमेज गई, वो डिजिटली ट्रांसफर हुई आपकी स्क्रीन पर, basically you are just seeing an image और रिप्रेजेंटेशन ऑफ मी, ठीक है। तो हमें अंतर समझ में नहीं आता है भाई। अगर मान के चलो तुम फुल स्क्रीन वगैरह होती, तुम्हारे पास कोई बाउंड्री नहीं होती, तो तुम्हें वो भी सी-, सीधा लगता, ठीक है। चलो फिलहाल तुमको अब ये तो समझ में आ गया, गुड गुड।
इसका तो गेम बनना पड़ेगा। ओके ठीक है भाई, ठीक है, चलो अब बात करते हैं, जरा समझना। अगर मैंने कहा ये लाइट है, ठीक है, यहां से क्या है, ऑब्जेक्ट से इंफॉर्मेशन जा रही है, ये इंफॉर्मेशन यहां से इस वाले मिरर से टकराई, यहां से जो लाइट रे है वो इधर इस वाले मिरर से टकराई, और ये लाइट रे रिफ्लेक्ट होकर के कहां गई, इधर चली गई। ऐसी ही कोई दूसरी लाइट रे यहां पर आई और ये लाइट रे टकरा करके कहां चली गई, इधर चली गई। तो हमारे पास क्या हो गया भाई, इसके बीच वाली जितनी भी लाइट रे आई है वो सारी की सारी इधर गई है। बताओ इस बार भी लाइट हमारी आईज के पास क्या है, एक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी पहुंची है, ठीक है। अब ह्यूमन ब्रेन को अंतर तो समझ में आता नहीं, हम चीजों को कैसे देखते हैं, कोई चीज पास में है या कोई चीज दूर रखी है वो कैसे पता करते हैं, क्या तुम बता सकते हो? कोई चीज पास में है, तुम्हारे कोई चीज कितनी पास में है और कितनी दूर है, ये तुम कैसे बताते हो? बताओ भाई कैसे बताते हो, कैसे बताते हो बोलो? Assuming size, wavelength, okay, eyes, height. सुनो बिल्कुल सही बात है, इन सभी का मिला जुला कॉम्बिनेशन, ठीक है। आप कोई चीज पास में है या दूर है, बेसिकली आप जज करते हो उसके एंगल से। इमेजिन करना एक पेड़ है, ठीक है, आप ट्रेन में जा रहे हो, बस में जा रहे हो, आपने देखा पेड़ आपके पास में है, ठीक है, आप पेड़ देखते हो तो आपको लगता है कि यार ये जो पेड़ है अगर आपके पास में है, मान के चलो ये आपका पेड़ है, ठीक है, और ये आपके पास में है कुछ इस तरीके से, तो अगर आप पास से देख रहे हो कोई चीज को, ठीक है, तो बताना इसका जो लाइट रेज यहां से आ रही है, टॉप से जो लाइट रे आपकी आंखों तक पहुंच रही है और बॉटम से जो लाइट रे आपकी आंखों तक पहुंच रही है वो क्या है, ये बीच में एंगल काफी ज्यादा है, ठीक है। लेकिन अगर इसी पेड़ को आप दूर से कहीं देख रहे होते तो अब बताना ये जो एंगल है ये एंगल ज्यादा है या कम है? ये एंगल कम है, theta dash will be less than theta होगा या नहीं होगा? इसका मतलब है कि कोई ऑब्जेक्ट कितना दूर रखा है या कितना पास में है, इसका जजमेंट आप किसके बेसिस पर कर रहे हो? इसका जजमेंट आप एंगल के बेसिस पर कर रहे हो, ठीक है भाई, एंगल के बेसिस पर। जितना ज्यादा एंगल चीजें उतनी पास भाई। और ह्यूमन ब्रेन बचपन से आप अभी तक जितने ह्यूमन लाइफ में एक्सपीरियंस करते आ रहे हो, आपके दिमाग में कई चीजों के ऑलरेडी एस्टेब्लिश हो चुकी हैं। जैसे एरोप्लेन काफी बड़ा होता है, ठीक है, अगर एरोप्लेन आपको छोटा दिख रहा है, मतलब क्या है, एरोप्लेन दूर है। आप हवा में देखते हो तो क्या लगता है भाई एरोप्लेन बहुत छोटा सा है, एरोप्लेन दूर है। अगर वही एरोप्लेन आप रियल लाइफ में पास में देखोगे तो एरोप्लेन का साइज क्या है, काफी बड़ा है। अगर मैं इसी वजह से आपने कभी-कभी, अ, मूवीज देखी हो तो भाई जो बजट मूवीज होती हैं जिन पे आप उतना बजट आप नहीं होता है, तो उन केसेस में क्या करते हैं हम, इसी लॉजिक का, इसी ट्रिक का हम यूज करते हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, अगर मुझे किसी चीज को बड़ा दिखाना है तो क्यों ना एक काम करूं, छोटी चीज को अगर मैं क्लोजअप ले लूं, जैसे एरोप्लेन है, अगर मैं किसी एरोप्लेन को मान के चलो मुझे दिखाना है कि एरोप्लेन बड़ा, बिल्कुल रियल एरोप्लेन दिखाना है, तो असली एरोप्लेन की शूटिंग की बजाय मैं एक काम करता हूं, एक टॉय वाला एरोप्लेन ले लेता हूं और उसको क्लोजअप में रिकॉर्ड कर दूं, तो मुझे क्या लगेगा, मुझे वो लगेगा यार ये तो चीज बड़ी है, फुल साइज आ रही है, तो मुझे वो चीज, इसीलिए इल्यूजन होता है कि वो चीज कैसी है, बड़ी है। तो कोई चीज पास में है या दूर है उसका अंदाजा लगता है इस एंगल से, ठीक है, इस एंगल से। पेड़, अगर पेड़ का एंगल आपके दिमाग में पता है पेड़ कितना बड़ा होता है, तो आपको अब यह पता चलता था अगर एंगल छोटा है मतलब पेड़ दूर रहा होगा, अगर एंगल बड़ा है मतलब पेड़ पास में रहा होगा, ठीक है भाई, सेम वही चीज। तो अब यहां पर ये जो एंगल है, ठीक है, यहां से इमेज आई, ह्यूमन ब्रेन ने क्या किया, ह्यूमन ब्रेन बड़ा शार्प होता है, इसको क्या करेगा, इंटरप्रीट करेगा कि भाई ये रेज अगर यहां से आ रही है तो एक्चुअल में ये रेज कहां से आ रही होंगी। तो अगर इसने इंटरप्रीट किया तो इसको ये क्या दिखाई दिया, इसको इसकी इमेज यहां पर दिखाई दी। और मैंने आपको पहले ही बताया है हमको ऑब्जेक्ट और इमेज में अंतर समझ में नहीं आता, तो मुझे अगर मैं कोई इसको गायब कर दे, कोई, कोई यहां पे दीवार लगा दूं, तो इसको ऐसा लगेगा कि इमेज ये यहां पर ऑब्जेक्ट रखा है, ठीक है, यहां पर क्या रखा है, ऑब्जेक्ट रखा है, which is the image of this object. हम इसकी इमेज देख पा रहे हैं। सर इरेगुलर Reflection में क्यों नहीं देख पाते? इरेगुलर Reflection में एक रे जो यहां से गई है वो कहीं यहां चली गई है, जो रे यहां से गई है वो रे आपकी आंखों तक पहुंची है, एक रे जो यहां से गई है वो आपकी आंखों तक पहुंची है। आप इंटरप्रीट ही नहीं कर पाते ये सारी इंफॉर्मेशन कहां से आ रही है, किसी एक जगह से आपके पास रेज आ ही नहीं रही है। इसी वजह से आप एक इरेगुलर सरफेस पर रिफ्लेक्टेड इमेज नहीं देख पाते। भाई दो रेज, कोई रेज यहां मिल रही है, कोई दो रेज कहीं और मिल रही है, कोई दो रेज और कहीं मिल रही है, इसीलिए हमको इनके बीच में अंतर समझ में नहीं आता है, ठीक है। इरेगुलर Reflection से हमारी इमेज क्यों नहीं बन पाती, इस वजह से। रेगुलर में भाई इसके बीच में पता है अगर दो रेज मिली तो इसके बीच की सारी रेज आप तक पहुंची होंगी, मतलब सफिशिएंट अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन पहुंची है, ठीक है। तो इसी वजह से आप एक रेगुलर Reflection में इमेज देख पाते हैं, मिरर के सामने इमेज बनती हुई देख पाते हैं, दीवार में आपको अपनी इमेज दिखाई नहीं देती है, ठीक है। चलिए भाई अब बात करते हैं image formation by plane mirror, ठीक है। प्लेन मिरर से इमेज किस तरीके से फॉर्म होती है, मुझे लगता है सबको ये पता होगा, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस इमेज का डिस्टेंस बराबर होता है। रीजन बीइंग आप यहां पर सिमेट्री यूज कर सकते हो, angle of incidence is equals to angle of reflection. I की वैल्यू किसके बराबर है, आर के बराबर है। अगर आई और आर आपस में बराबर है तो ये वाला एंगल भी क्या हो जाएगा, this angle will also be R, तो ये भी बराबर हो जाएगा, ठीक है। अगर आप इस एंगल को थीटा बोलते हो तो ये भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। जरा देखिएगा, अगर आप इसको बोल रहे हो एक्स, तो ये दोनों ट्रायंगल आपको कैसे दिख रहे हैं? ध्यान दीजिएगा, मैं कौन कौन से ट्रायंगल की बात कर रहा हूं। ये वाला ट्रायंगल, ऊपर वाला ये वाला ट्रायंगल, ठीक है, जहां से लाइट रे आई है, और ये वाला ट्रायंगल, ये दोनों ट्रायंगल आपको कॉन्ग्रुएंट दिख रहे हैं। ये दोनों ट्रायंगल कैसे हैं? बिल्कुल आइडेंटिकल हैं। और अगर ये एंगल दोनों का बराबर है, ये बेस दोनों का बराबर है, तो u is equals to v, object का डिस्टेंस इमेज के डिस्टेंस के दोनों आपस में बराबर होगा, ठीक है। पहली चीज, image formation by plane mirror. Properties of image, मुझे लगता है सारे बच्चों को प्रॉपर्टीज सब पता होंगी। बोलो भाई प्रॉपर्टीज, अब क्या-क्या प्रॉपर्टीज होंगी आप लोग बताओ। ये सारी बातें आप अभी तक पढ़े हुए हो, बस मैं इनको दोबारा बता रहा हूं सो that आपके कॉन्सेप्ट्स और दोबारा रिफ्रेश हो जाएं, आप हर चीज को प्रैक्टिकली अब समझ पाओ और अगले लेक्चर में मैं जो चीजें पढ़ाऊंगा उसके बारे में तुमको बहुत अच्छे से फील आए। इस चीज के लिए प्रॉपर्टीज बताओ, क्या-क्या प्रॉपर्टीज होंगी। हम्म, लेटरल इन्वर्जन, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। वर्चुअल इमेज, ओके, ठीक है भाई। सबसे पहली इमेज मैं पहली प्रॉपर्टी लिख देता हूं, लो, इमेज इज लेटरली इन्वर्टेड। सबसे पहली जो प्रॉपर्टी बोली तुम्हें, इमेज इज लेटरली इन्वर्टेड। सीधे हाथ का उल्टा हो जाता है, उल्टे हाथ का सीधा, जो कि तुम्हें यहां पर दिख रहा होगा। ये मेरा सीधा हाथ है, ठीक है, तुम्हें उल्टा दिख रहा होगा, लेटरली इन्वर्टेड। चलो पहली प्रॉपर्टी तो तुमको समझ में आ गई, ठीक है। अगली property, same size, same size, बिल्कुल सही बात, सेम साइज, ठीक है, size of object is equal to size of image. कई बच्चे मुझे बोल रहे हैं virtual image, virtual image, virtual image, बहुत सही, बहुत सही, वर्चुअल इमेज तो कितने लोग, अरे भाई बहुत सारे लोग हैं वर्चुअल इमेज वाले। ओके, वर्चुअल इमेज पक्का डिसाइड कर लो, क्या एक ऑब्जेक्ट की plane mirror हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है? मैं बस ये जानना चाहता हूं। सेम डिस्टेंस, लो भाई तुम लोगों ने सेम डिस्टेंस, अरे तुम लोग होशियार लोग भाई, हाँ भाई सेम डिस्टेंस जो अभी हमने निकाला था, same distance u is equals to v। Hmm, okay okay, वाह वाह वाह, अरे वाह, ठीक है। वर्चुअल इमेज देखना जरा, ऑब्जेक्ट यहां पर रखा हुआ है, रियल ऑब्जेक्ट, ठीक है, इसकी इमेज कहां बनती है? सब ये लोग, तुम लोग चीख चीख कर चिल्ला रहे हो तब से। Virtual image, virtual image, real object की सर वर्चुअल इमेज बनती है। तुम लोग इतना कॉन्फिडेंटली बोल रहे हो तो मैं तुम्हारी बात को डिनाई नहीं कर रहा हूं यार, ठीक है, तुम्हारी बात बिल्कुल सही है, रियल ऑब्जेक्ट की वर्चुअल इमेज, ठीक है। लेकिन अगर समझना, अगर ऑब्जेक्ट वर्चुअल हो तो यहां पर रेज जो है इस बार कुछ ऐसी आ रही हैं।
ठीक है, ये रेज कहां मिल रही हैं? यहां मिल रही हैं, ठीक है। तो बताना इस वर्चुअल ऑब्जेक्ट की क्या बनेगी? इसकी जब रिफ्लेक्शन होगा तो ये कहां जाएगी? ये कुछ यहां जाकर के मिलेगी। ये कैसी इमेज है बोलो भाई? Real image. तो क्या ये बोलना सही होगा? अब तुम आ गए रियल इमेज पर, हाँ भाई, अब बताओ क्या ये बोलना सही होगा कि एक plane mirror हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है? बिल्कुल नहीं, plane mirror हमेशा वर्चुअल इमेज नहीं बनाता। नतीजा तुम्हारे सामने है। ये वाली इमेज कैसी है? This is a real image, this is a real image. ये कैसी इमेज है? This is a virtual image. Virtual और रियल के बीच में अंतर क्या होता है? जहां रेज वाकई में मीट कर रही हैं that is real, जहां रेज अपेरेंट हो रही हैं that is virtual. तो यह बोलना सही नहीं है that plane mirror always forms virtual image. नतीजा आपके सामने है। तो भाई हमें ऐसी चीज बोलनी चाहिए जो पूरी तरह से लॉजिकली कंसिस्टेंट हो और सही हो। बोलना चाहिए कि नहीं बोलना चाहिए? बोलो। हाँ हाँ हाँ, बहुत बहुत सही। मतलब रियल और वर्चुअल अब दोनों बन सकती हैं। तो क्या लिखना चाहिए अब मुझे? अब इसकी अब लैंग्वेज तो सही कर लूं। Plane mirror always forms virtual image for real object, virtual image for real object. Real object के लिए क्या बनाना चाहिए? Virtual image. And real image for virtual object. Virtual object के लिए रियल इमेज और रियल ऑब्जेक्ट के लिए कैसी बनाता है? Virtual image. उल्टा कर देता है भाई, ठीक है। वर्चुअल ऑब्जेक्ट मतलब रेज वहां पे नहीं मिल रही है, इंसिडेंट रेज जहां मिलती हैं उसको हम ऑब्जेक्ट बोलते हैं, और रिफ्लेक्टेड रेज जहां मिलती हैं उसको हम क्या बोलते हैं? इमेज। तो भाई ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं। इरेक्ट भी लिख सकते हो यार, कुछ लोग बोल रहे हैं सर इरेक्ट होती है इमेज, इमेज is erect, ठीक है। मतलब तुम लोगों ने काफी सारी प्रॉपर्टी बता दी, बहुत सही बहुत सही, good good. Sir how object can be virtual? हाँ भाई ये तुमने बहुत अच्छा सवाल किया, ठीक है। ऑब्जेक्ट वर्चुअल कैसे हो सकता है? ये ऑब्जेक्ट वर्चुअल कैसे हो सकता है? सिंपल सा तुम्हारे सामने मैं एक इलस्ट्रेशन रख रहा हूं, ठीक है। यहां पे एक कोई लेंस है, ये तुम्हारा ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है। ऑब्जेक्ट से जो रेज गई ये कुछ इस तरीके से गई। बोलो भाई ये कैसा है? This is a real object. ये कैसा ऑब्जेक्ट है?
रियल ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये लेंस, इसने मान के चलो रेज को क्या कर दिया, कन्वर्ज कर दिया। अब ये मत बोल देना सर कि रेज कन्वर्ज कैसे करता है, ठीक है, इतना तो मुझे लगता है तुम लोगों को भी आना चाहिए, आना तो चाहिए यार, ठीक है। ये ऐसे कन्वर्ज कर रहा हूं, और जहां ये कन्वर्ज करने वाला था इससे जस्ट पहले मैंने क्या किया, एक plane mirror रख दिया यहां पर। यहां पर मैंने क्या रख दिया है, plane mirror. अब बताना इस plane mirror के लिए ये कैसी इमेज हो गई, बोलो भाई, इस plane mirror के लिए कैसी ऑब्जेक्ट हो गया? ये जो रेज आ रही हैं, incoming rays will be part of an object, तो इसके लिए ये क्या हो गया, this will be a virtual object, ठीक है। और इसकी इमेज कैसी बनेगी, इसकी इमेज जो बनेगी that will be a real image. अच्छा देखो, इस लेंस के लिए जो इमेज है वो इस ऑब्जेक्ट के लिए, इस मिरर के लिए क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो ये मत सोचना कि सर ऑब्जेक्ट या इमेज क्या होती है। एक चीज के लिए अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो वो सबके लिए ऑब्जेक्ट नहीं है, किसी के लिए हो सकता है इमेज भी हो, ठीक है। इंसिडेंट रेज जहां मिलती है उसको मैं ऑब्जेक्ट बोलता हूं, रिफ्लेक्टेड या रिफ्रैक्टेड रेज जहां मिलती है उसको मैं इमेज बोलता हूं, ठीक है। मुझे लगता है कि अब तुम्हारा ये डाउट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। हाँ भाई हाँ बोलो, ओके क्रिस्टल क्लियर। चलो भाई इतनी बातें आज की, ठीक है। आज मैं अब अगली बात, सबसे पहले आ, चलो इमेज के बारे में पता चल गया, ऑब्जेक्ट के बारे में पता चल गया, रियल इमेज, वर्चुअल ऑब्जेक्ट, हम्म, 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 ठीक है। चलो आ, अब इसके बाद पहले तो ये बात कर लूं, ये बात ज्यादा जरूरी है बोलना, ठीक है। आपका जो खासतौर से ये सिर्फ और सिर्फ सीबीएसई वालों के लिए है, सीबीएसई के लिए जो सिलेबस है, अब सुन लो पहली बात, जब तब से तुम लोग बोले जा रहे थे बोले जा रहे थे, ठीक है, सुन लो सीबीएसई का सिलेबस, ठीक है, आपका रिफ्रैक्शन वाला पोर्शन है, इसके बाद आपका लेंस और कर्व सरफेस से, स्फेरिकल सरफेस से रिफ्रैक्शन है, ठीक है, और इसके बाद आपका जो है वो लेंसेज है, लेंस पढ़ाएंगे, और इसके बाद refraction through prism and optical instruments, ठीक है। This is the revised, और ये बोले सेकंड टर्म के लिए जो सिलेबस है ये आपका सीबीएसई के लिए है, ठीक है। इसका मतलब reflection from mirror is not included in this part, ठीक है, रिफ्लेक्शन इंक्लूडेड नहीं है। लेकिन आप किसी और बोर्ड के हैं, be it Bihar board, be it कोई और बोर्ड, ठीक है, यूपी बोर्ड, तो आपके सिलेबस में रिफ्लेक्शन वाला पोर्शन जो है वो हो सकता है। तो रिफ्लेक्शन वाला पोर्शन उस पर्सपेक्टिव से तो मैं कवर करूंगा ही करूंगा, पहली चीज। दूसरी चीज ये मेरा मानना है कि भाई बिना रिफ्लेक्शन के जाने रिफ्लेक्शन जानने में उतना मजा नहीं आता, ठीक है। अगर तुम लोगों को सिर्फ और सिर्फ एग्जाम से पढ़ना है कि नहीं सर ये पढ़ना है, तो सिर्फ यही पढ़ना भाई, ठीक है। अगर तुम ठानी ले रखे हो कि नहीं सर मैं तो सिर्फ वही वही पढ़ूंगा जो सीबीएसई में डिसाइड किया है, ठीक है, तो तुम्हारे लिए ये है, ये तो है ही है। साथ में बोनस क्या है, रिफ्लेक्शन है, क्योंकि आज नहीं तो कल तुमको जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये मान के चलो यार आज नहीं पड़ेगी तो कल जरूरत पड़ेगी, तो ये चीज तो है।
सर रिफ्लेक्शन है नहीं है, ठीक है ठीक है ठीक है भाई, मान लिया, ओके। एक चीज तो अब तुमको ये समझ में आ गई, तो मैं पढ़ाऊंगा रिफ्लेक्शन, इसका मतलब एक ही लेक्चर है, ठीक है, तो अगले लेक्चर में हम रिफ्लेक्शन फ्रॉम स्फेरिकल मिरर और सारी चीजें रिफ्लेक्शन फ्रॉम स्फेरिकल मिरर में समझेंगे, एक एक चीज, मतलब मिरर फॉर्मूला भी डिराइव करेंगे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एग्जाम में ये फॉर्मुलेज आते हैं, इवन तुम्हारे NCERT में भी there might be some implication के क्वेश्चन में लगा के भेज दे भाई, कि क्वेश्चन बना दिया उसने रिफ्लेक्शन का, ठीक है, और हो सकता है कि रिफ्लेक्शन भी उसमें इंक्लूड कर दिया हो कुछ, ठीक है, तो उसके लिए हमें पहले से ही वो कवर करके चल रहे हैं, सो that भाई यार एक बार आ जाएगा तो ऐसा थोड़ी कोई, और कोई महाभारत नहीं लड़नी तुमको, कुछ नहीं करना, बस मैं जितना जितना बता रहा हूं उतना उतना लॉजिक समझते जाओ, तुम्हारे दिमाग में फेविकॉल की तरह चिपक जाएगा, इस बात की गारंटी मेरी है, ठीक है भाई। तो बस उतनी सी बात तो समझ लोगे यार, ठीक है। एक चीज, दूसरी चीज सर एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, NCERT के पॉइंट ऑफ व्यू से, सीबीएसई के पॉइंट ऑफ व्यू से कितने मार्क्स का आएगा, ठीक है, तो 5 से लेकर के 8 या 9 मार्क्स तक का इस चैप्टर से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी है, मतलब 5 मिनिमम, 8 और मोस्ट लाइकली, ठीक है, 5 से 8 नंबर तक का तुम्हारे एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। 5 नंबर का एक क्वेश्चन तो तुम्हारे सामने आना ही आना है, जितना मैं समझ पा रहा हूं, ठीक है, तो there is a very high probability के 5 नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, तो इसीलिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम्म, ठीक है, ओके, तो तुम लोगों को ये बात समझ में आ गई, आ गई, आ गई, हाँ। ओनली 5 से 35 में से 35 में से 5 में से 8 मार्क्स अगर तुम्हारे आ रहे हैं ओनली, शर्म नहीं आती दुष्ट बालक। चलो ठीक है, तो ये समझ में आ गया। अब, अ, 5 से 8 मार्क्स का आएगा, सब्जेक्टिव आएगा, इतनी बात तो हमने कर ली, ठीक है। अब कुछ जरूरी बातें मैं तुम्हें बता दूं, ठीक है। अ, सबसे पहली चीज कि तुम्हें पढ़ना किस तरीके से है। कई बच्चों, अ, बच्चे इस बात पे परेशान है, सर हम पढ़ नहीं पाते, या तो मेरी सिटिंग नहीं बनती, मुझे कॉन्सेप्ट ही नहीं समझ में आते, ठीक है, किस तरीके से मैं पढ़ूंगा, तो मैं इस तरह और नोट्स किस तरीके से बनाऊं, इसकी मैं अप्रोच तुम लोगों को आज बता रहा हूं, ठीक है। Since this is the first class, अच्छे से सुन लेना। ये अप्रोच अगर तुम हर रोज डेली प्रैक्टिस करोगे तो तुम्हें 90 प्लस मार्क्स मैं बोल सकता हूं तुम्हारे इजीली आ जाएंगे ओवरऑल, ठीक है। मतलब इसमें अगर 35 बोल रहा हूं तो 30 प्लस तो इजीली आ जाएंगे, ठीक है। चलो, क्या तरीका होना चाहिए पढ़ने का, नोट्स किस तरीके से बनाएं। तो नोट्स बनाने का तरीका मैं आपको अगर यहां पर पढ़ाता जा रहा हूं, जो जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, डिराइव करवा रहा हूं, साइमल्टेनियसली नोट्स बनाएं, बाद में वेट ना करें नोट्स बनाने का, ठीक है। मतलब क्या, कई बच्चे ये गलती करते हैं, सर आज आप पढ़ा रहे हो, आप जो पढ़ा रहे हो मैं पढ़ूंगा यहां पे, पहले मैं समझूंगा चीजों को, ठीक है, सर इसके बाद मैं घर बैठ करके मैं सर उस नोट्स को फेयर करूंगा, ठीक है। मतलब आप तो जो बना रहे हो, मैं अभी रफ में थोड़ा बहुत लिख लेता हूं या लिखता ही नहीं हूं, ठीक है। नहीं करना है ये गलती। जो बता रहा हूं, जितना बता रहा हूं, सारा का सारा यहीं बता रहा हूं, उसको साइमल्टेनियसली लिखना है। ये गलती नहीं करनी है कि सर अब मैं अभी लिख, अभी तो देख लेता हूं बाद में। क्यों? उसका रीजन है, आप जब लिखते हो तो आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर, कॉम्प्रिहेंशन लेवल ज्यादा बेटर होता है, तो इसीलिए साइमल्टेनियसली नोट्स प्रिपेयर करें। Plus you will not have sufficient amount of time to prepare these notes afterwards. आपके पास हमेशा टाइम की कमी पड़ी रहेगी, आपको हमेशा यही लगेगा कि यार एक काम दस बार थोड़ी किया जाएगा कि यहां पर अभी मैं रफ में लिख रहा हूं फिर वापस मैं फेयर में करूंगा, नहीं, ठीक है। हैंडराइटिंग के नंबर में इतने नहीं मिलते हैं, ऐसे नहीं मिलते कि हैंडराइटिंग में सर हैंडराइटिंग नहीं, कुछ नहीं करना, ठीक है। जितना बता रहा हूं, मैं जहां डब्बा बना रहा हूं वहां डब्बा बनाओ, मैं जहां लिख, मैं हिंदी में लिखूंगा, कई जगह हो सकता है हिंदी में लिखो, मैं डायलॉग मार दिया डायलॉग लिखो, क्यों लिखो? क्योंकि वो डायलॉग से तुम्हें याद आएगा कि सर ने क्या बोला था उस लेक्चर के टाइम पे, तुम्हें वो पूरा रिकैप होगा, ठीक है। पहली चीज, नोट्स एक बार बनाने हैं, जैसे बनाने हैं यहीं बनाने हैं, दो कलर तीन कलर के पेन तुम जैसे यूज करना चाहो वैसे यूज करो। इसके बाद नोट्स दोबारा नहीं बनाओगे, दोबारा नोट्स नहीं लिखोगे, ठीक है। हो सकता है मैं कई चीजें जल्दी से भगा दूं, मतलब आगे कर दूं, तुम लिख ना पाओ पूरा, ऐसा होता है, उस पोर्शन को थोड़ा सा खाली छोड़ दो, ठीक है। लेक्चर के इमीडिएटली बाद, या कई बार ऐसा होगा मैंने कोई न्यूमेरिकल आया, मैंने कहा कि बेटा ये ऐसे सॉल्यूशन होता है और इसका सॉल्यूशन निकाला, मैंने कहा इसका कैलकुलेशन तुम करना, तो ये नहीं कि तुम भी वहीं तक छोड़ दो ना, तुम्हें कैलकुलेशन करनी है, ठीक है। बहुत अनलाइकली चांसेस ऐसे होंगे कि मैं छोड़ूंगा, लेकिन स्टिल अगर ऐसा होता है या तुम नहीं लिख पाए कि मैं एक सॉल्यूशन कर रहा हूं और तुम सॉल्यूशन नहीं नोट कर पाए, क्वेश्चन नोट करो, ठीक है, आंसर उसका फाइनल नोट करो, सॉल्व तुम करो फिर दोबारा। आज अब जो तुमने लेक्चर पढ़ा, ठीक है, अब तुम फेयर करने की जगह, मतलब बाद में लिखने की जगह, अब उस टाइम का कैसे यूटिलाइज करोगे? जो तुमने आज लेक्चर पढ़ा है उसको अब पढ़ो और रिवाइज करो। रिवाइज कैसे करोगे? ठीक है, थ्योरी जो मैंने पढ़ाई है वो थ्योरी पढ़ो, ठीक है। मैंने एग्जाम में जो यहाँ पे थ्योरी में जो डेरिवेशन कराया है वो डेरिवेशन एक बार पहले देखो कि सर ने डेरिवेशन क्या कराया है, किस तरीके से कराया है, क्या लॉजिकल आर्ग्यूमेंट्स दिए हैं इसको डेरिवेशन कराने के लिए, और वो डेरिवेशन फिर खुद से करने की भी कोशिश करो। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग सर देखते हैं, हाँ सर ये तो लॉजिकल है, सर हाँ ये तो समझ में आ रहा है, लेकिन जब तुम एग्जाम में डेरिवेशन करने आओगे जाओगे तो तुम भूल जाओगे। इस बार एग्जाम ऑब्जेक्टिव नहीं है तो डेरिवेशंस आ सकती हैं, बल्कि आएंगी, ठीक है। तो वो डेरिवेशन खुद से करो, जब तक तुम डेरिवेशन प्रैक्टिस नहीं करोगे नहीं समझ में आएगा, ठीक है। तो भाई एक चीज ये भी समझ में आ गई। इसके बाद डेरिवेशन करने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद मैं तुम लोगों को होमवर्क दूंगा, ठीक है। जैसे इस आज का होमवर्क जो है आपको सिर्फ दो पेजेस पढ़ के आने, भाई आज सिर्फ और सिर्फ क्या है, आपको सिर्फ दो पेजेस पढ़ करके आने हैं, ठीक है। इतना दो पेज पढ़ने ही है आज आपको, पहला लेक्चर है, कम बहुत छोटा सा चुन्नू सा होमवर्क दिया है मैंने तुमको, ठीक है, दो पेज पढ़ के आने हैं। इसके साथ में केवल मैं आपको सिर्फ और सिर्फ NCERT का होमवर्क नहीं दिया करूंगा, मतलब केवल थ्योरी नहीं बोलूंगा, ठीक है, दो पेज मतलब ये थ्योरी है, ठीक है। इसके साथ में इसमें दो पार्ट और ऐड होने वाले हैं। पहला पार्ट है बैक एक्सरसाइज, ठीक है। इसमें मैं आपको क्वेश्चन नंबर समथिंग से कुछ क्वेश्चन नंबर समथिंग मैं आपको बोलूंगा कि ये ये क्वेश्चन आपको लगा करके आने हैं, क्योंकि वो क्वेश्चन मैंने उसी एक्सरसाइज उस क्लास में पढ़ाए हैं, तो वो लगाने हैं। तीसरा homework that will be your exemplar, ठीक है। अभी मैं बस इस तक स्टिक कर रहा हूं। तो इसके बाद जो आपको होगा, इसके क्वेश्चन में आपको नंबर दूंगा कि ये क्वेश्चन आपको करके आने हैं, ठीक है। ये क्वेश्चंस आप अगर प्रैक्टिस कर रहे हो और रिगरसली, मतलब जो आज मैंने पढ़ाया है आज आप रिवाइज कर रहे हो या उसके अगले दिन आप रिवाइज कर रहे हो, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके वो कॉन्सेप्ट्स परमानेंट हो जाएंगे, ठीक है भाई। मैंने आपको बताया भी था ये चीज कि जो भी आप पढ़ रहे हो आप कम से कम कोशिश करो उसको तीन बार रिवाइज जरूर करो एक्स्ट्रा। आज आपने पढ़ा, कल आप अगर पढ़ रहे हो तो या, अगर आप उसी शाम पढ़ रहे हो दैट इज इवन गुड, ठीक है। अगर आप आज नहीं पढ़ पाते हो, कल आप पढ़ रहे हो तो वो रिवाइज जरूर करो, कहीं पर भी करो। मैं ये नहीं बोलता हूं कि नहीं सर इसके लिए डेडिकेटेड टाइम लो, कहीं जहां तुम्हारी मर्जी हो, जहां तुम मर्जी करे बैठ जाओ, स्कूल में जा रहे हो स्कूल में बैठ जाओ, ठीक है, करके आना ये चीज। इतना होमवर्क तो तुमको करना है। इसके साथ में अगर मैं कुछ एडिशनल होमवर्क देता हूं तो वो तुमको करके आना होगा, वो that depends from time to time, ठीक है। हम्म, सर एग्जाम एग्जाम्पलर की पीडीएफ डाउनलोड कर लो यार, ठीक है, चाहो तो मैं अगले उसमें तुम्हारी लिंक भेज दूंगा। एग्जाम्पलर की पीडीएफ, सिंपल सी पीडीएफ आती है, सीधा डाउनलोड करो, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। और कोई समस्या और कोई सवाल समाधान कुछ? सर सिलेबस कब तक पूरा होगा? Most likely Feb end, most likely, ठीक है, जल्दी हो जाएगा, कोशिश करेंगे। तो ये चीज ओके, ठीक है। आ, और कुछ प्रॉब्लम अगर है तो वो पूछो। और एक चीज और, कई बच्चों के साथ जो प्रॉब्लम आती है, सर्दियां हैं भाई देखो कड़ाके की, ठीक है, तो बहुत बच्चों को ये दिक्कत आती है सर नींद बहुत आती है, पढ़ नहीं पाते, बहुत ज़्यादा नींद आती है, ठीक है। उसके समाधान बता रहा हूँ, दो तीन समाधान है, ठीक है। पहली चीज़, रजाई में बैठ के मत पढ़ो, ठीक है। कुर्सी टेबल अगर है तो कुर्सी टेबल बेड पे बैठो और उस पर पढ़ाई करो बैठ करके। There should be a separate place for your study, कि आप जहां पर पढ़ रहे हो वहां पर डिस्टर्बेंस ना हो। तीसरी बात, पढ़ते टाइम अगर आपको लगता है कि यार मुझे मोबाइल की या लैपटॉप की रिक्वायरमेंट नहीं है, खासतौर से मोबाइल की, अगर मोबाइल की रिक्वायरमेंट नहीं है तो मोबाइल को उस कमरे से दूसरे कमरे में जाकर के रख आओ, ठीक है, और फिर उस कमरे में जाकर के पढ़ो। रीजन, मोबाइल रहेगा, ठीक है, कुछ पढ़ोगे फिर तुम्हारे दिमाग में आएगा, नहीं रहेगा अगर तुम्हें रिक्वायरमेंट भी है, ठीक है, अनटिल अनलेस वो रिक्वायरमेंट अर्जेंट है, अनटिल अनलेस वो रिक्वायरमेंट ऐसी है कि अर्ज बहुत है कि मतलब ये सॉल्व करना है, मैं फंस गया हूं, ठीक है, और अब मुझे कोई ना कोई सहारा चाहिए, तो तुम मोबाइल जाकर के लेकर आओगे। बट वो जो 20 सेकंड का जो सेपरेशन है, जो गैप है, ठीक है, उससे आपका मोबाइल यूजेज भी कम होगा, आपकी आंखों का भी फायदा होगा। तीसरी बात, आप पढ़ाई बिना डिस्टर्बेंस के कर पाएंगे। बहुत सारी नोटिफिकेशन आती हैं, एक तो नोटिफिकेशन ब्लॉक करना सीख लो भाई, नोटिफिकेशन ब्लॉक करके रखो चीज़ों के, ठीक है, अनइम्पॉर्टेंट चीज़ों के अगर आपके नोटिफिकेशंस आते हैं, ऐप्स के आते हैं, तो उनको ब्लॉक करो सो दैट आप ज़्यादा टाइम पढ़ाई पर डिवोट कर पाओ। हम्म, ठीक है, ओके, तो ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखना है। Sir is it sufficient for NEET, we want M, ठीक है, चलो भाई, तो इतनी कहानी तो तुम लोगों को समझ में आ गई है मुझे लगता है। तो कुछ कुछ बातें मैं आपको जो बता रहा हूँ वो ध्यान रखना, ठीक है, पढ़ाई के लिए। और अगर पढ़ने बैठ रहे हो तो तैयार होके बैठो, there is a high probability कि अगर आप पढ़ने बैठ रहे हो तो अगर आप तैयार होकर के जूते वूते पहन करके बैठ रहे हो तो आप ज़्यादा लंबे टाइम तक पढ़ पाओगे, क्योंकि जूते पहन के बैठोगे तो बिस्तर पे तो चढ़ नहीं सकते, ठीक है, और ज़्यादा लंबे टाइम तक आपकी कंसंट्रेशन बनेगी, आप ईजिली तो मतलब पढ़ो, अगर सर्दियों में पढ़ रहे हो तो तैयार वैयार होकर के जूते वूते पहन करके बैठ के पढ़ो, ठीक है, मोबाइल वगैरह दूसरे कमरे में रखाओ, ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, ऑल द बेस्ट, पढ़ाई करते रहें, थैंक यू।